खबरदार, बैठे बैठे पैर हिलाने की आदत कर सकती है, आपको कंगाल जान भी जा सकती है, एक, जो लोग पूजा पाठ, प्रार्थना करते समय या कोई भी धार्मिक अनुष्ठान करते समय पैर हिलाते है, उन्हें पूजा का फल नहीं मिलता है, उनकी पूजा प्रार्थ 2. जियोतिश के अनुसार पैर हिलाने से संचित धन कभी नाश होने लगता है। ऐसे लोगों पर मा लक्षमी कृपा नहीं करती है। 3. जो लोग बैठे-बैठे पैर हिलाते हैं उनकी ये आदत उन्हें समय के साथ गरीब बनाती है। इस तरह पैर हिलाना मा लक्षमी को नाराज करता है। इससे व्यक्ति के जीवन से सुख, धन समरिद्धी कम होती है। 4. इसके अलावा बैठे-बैठे पैरों का हिलाना आत्मविश्वास की कमी को दर्शाता है और यह सामने वाले व्यक्ति पर आपका बुरा प्रभाव डालता है। 5. जो लोग पैर हिलाते हैं उन लोगों की नींड पर भी बुरा असर पड़ता है। ऐसे लोगों को अनिद्रा की शिकायत हो जाती है। 6. वेग्यानिक डृष्टी से देखे तो इस तरह पैर हिलाने से दिल का दौरा पड़ने का खत्रा बढ़ जाता है। ऐसे लोगों को हरिदय संबंधी समस्याएं हो सकती है। Medical Science में पैर हिलाने की आदत को Restless Lakes Syndrome भी कहा जाता है और इससे बचने की सलाह दी जाती है।